हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ, जो अभी अभी आपका airport authority of India ATC का जो पेपर हुआ है पहले शिफ्ट का, दोस्तों पेपर बहुत ही आसान पेपर आ गया है। जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे, क्योंकि जो भी आंसर की आपकी और जो भी आपके सवाल पूछे गए सभी को मैं ट्रिक से कराने वाला हूं। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, अगले शिफ्ट में आपके नौ से दस सवाल रिपीट करने वाले हैं। तो गाइज जल्दी से देख लेते हैं, सभी सवालों को ट्रिक से कर लेते हैं फटाफट। और दोस्तों सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात, अगर आप दो हज़ार इक्कीस में मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, तो दोस्तों ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा, examatic study. आपको करना क्या है, नीचे जो ये लाल कलर का बटन दिया गया है इसको दबाकर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, जो नीचे की साइड बटन होता है, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते हैं गाइस पहला सवाल क्या पूछा गया। पहला सवाल आपके सामने है, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को किस पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया? तो गाइस इनको किया गया नोबेल शांति पुरस्कार के लिए। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी आसान पूछा गया, जनरल अवेयरनेस का। ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस दो हज़ार बीस के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता था? तो गाइस ये जीता था नोवाक जोकोविच ने। नोवाक जोकोविच इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो गाइस ये हुई थी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में। नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार सबसे पहले किसको मिला था? तो गाइस ये मिला था मदर टेरेसा को। इंपॉर्टेंट सवाल था गाइस, करके जरूर जाएंगे। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे, क्योंकि जो भी सवाल पूछे गए सारे बहुत ही आसान सवाल थे। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? तो गाइस ये मनाया जाता है तेरह फरवरी को। तेरह फरवरी सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए नीचे आपने लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। गाइस कर लेंगे गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट चैनल है सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। एक सवाल आपका संविधान से पूछा गया, भारत का अंतिम वायसराय कौन था? तो गाइस ये था, इनका नाम था लॉर्ड माउंटबेटन। लॉर्ड माउंटबेटन इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछा गया।
एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, एंटोमोलॉजी का संबंध किससे है? तो गाइस ये आपका है कीट विज्ञान से। कीट विज्ञान इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, मंडरेका कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों ये आपका फुटबॉल के खेल से संबंधित है। इंपॉर्टेंट सवाल था गाइस। अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, 26 मार्च को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा हुआ जी ट्वेंटी सम्मेलन किस देश ने कराया? तो गाइस ये कराया था सऊदी अरब ने। सऊदी अरब इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? तो गाइस ये की थी गुलबदन बेगम ने। दोस्तों जो भी सवाल है सभी को मैं ट्रिक से कराऊंगा, गणित और रीजनिंग के जो भी एप्टीट्यूड के सवाल है, जो भी जनरल इंटेलिजेंस के सवाल है, सभी को मैं ट्रिक से कराने वाला हूँ। देख लेते गाइस अगला सवाल। तो गाइस एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, किस दिन विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है? तो गाइस ये मनाया जाता है 15 मार्च को। 15 मार्च इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का सचिव किसको नियुक्त किया गया है? तो गाइज इनका नाम है कपिल देव त्रिपाठी। कपिल देव त्रिपाठी सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों जो भी पहले शिफ्ट में आपके सेट 1, सेट 2, सेट 3 सभी के सवाल मैं लेकर आ गया हूं। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी बढ़िया पूछ लिया गया, भारतीय रेलवे बोर्ड के नए सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो गाइज इनका नाम है विनोद कुमार यादव। बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल था। देख लेते हैं अगला सवाल। तो दोस्तों ये आपका अंग्रेजी का सवाल पूछा गया, ये आपको फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया है, पूछ रहा है कि यहाँ पर क्या आएगा। दोस्तों ये आपका हमेशा इसके टेंस पे डिपेंड करेगा, क्योंकि दोस्तों ये आपका है पास्ट इंडेफिनिट, और पास्ट इंडेफिनिट में क्या होता है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, और जो इसकी स्ट्रक्चर बनेगी वो बनेगी आपकी हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, यह आपकी स्ट्रक्चर बनेगी। तो अब देख लो, ये भी आपका गलत हो गया, ये भी आपका गलत हो गया क्योंकि यहाँ पे थर्ड फॉर्म नहीं है, ये भी आपका गलत हो गया। जो बच्चा सेकंड ऑप्शन मार के आया हैविंग फील्ड, सेकंड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा, सेकंड ऑप्शन। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल कर सकते थे। जो यहाँ पर आपका आएगा फिल इन द ब्लैंक्स में वो आएगा सेकंड ऑप्शन। तो दोस्तों यही सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, इसमें पूछा गया जो इसका मीनिंग पूछा गया, सिनोनिम पूछा गया, मोरल का मीनिंग क्या होता है। तो गाइज मोरल का मीनिंग होता है कॉन्फिडेंस।
एक तरह से कॉन्फिडेंस। जिस ऑप्शन में भी आपको कॉन्फिडेंस मिल जाएगा वही राइट आंसर हो जाएगा। ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, रेपुटेशन भी नहीं होगा। जो बच्चा थर्ड ऑप्शन मार के आ गया इनका राइट आंसर हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। थर्ड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ वीडियो को लाइक कर रहे होंगे और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर रहे होंगे। गाइस कर लेंगे सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए। एक सवाल आपसे ये पूछा गया, इनमें से पूछा गया किसकी स्पेलिंग आपकी ठीक है। तो दोस्तों इसकी स्पेलिंग होती है हमेशा याद रखना K I N D E R G A R T E N. तो दोस्तों आपको टी ई एन वाला छांटना है, डी डी वाला काट देंगे, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। इन दोनों में से कौन सा होगा जिसमें यहाँ पर ई होगा, यहाँ पर ए है तो ग-, इसमें ऑप्शन हो जाएगा ठीक सेकंड। जो बच्चा सेकंड ऑप्शन मार के आ गया इनका करेक्ट आंसर हो गया। सेकंड वाले की आपकी स्पेलिंग बिल्कुल ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल कर सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, एप्टीट्यूड के सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों एक, एक अंग्रेजी का सवाल आपका ये भी पूछा गया, पूछ रहा है कि जो ये आपके सेंटेंस दिया गया है इसमें ग्रामर की मिस्टेक कहाँ पर है। यहाँ पर आपका ये आपका ठीक है, ये भी आपका ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन गलती है पहले ऑप्शन में। पहला आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आपका बेटर इनकी जगह क्या आएगा, बेटर ऑफ आना चाहिए था, यानी आपका पहले ऑप्शन में ही गलती है, पहला आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इनकी जगह यहाँ पर ऑफ आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे, बहुत ही आसान सवाल था। अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों ये आपका एप्टीट्यूड का सवाल पूछेगा, इसको मैं लॉजिक से बता देता हूँ कैसे करेंगे। पंद्रह लेखों का लागत मूल्य दस लेखों के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। कैसे करेंगे देखो, पंद्रह जो लेख है मतलब इसमें आपको लाभ प्रतिशत निकालना है, प्रॉफिट परसेंट। तो दोस्तों इसने दस को तो इसमें से बेच दिया, तो कितने का फ़ायदा किया, पंद्रह में से दस जाके बचे पाँच, तो पाँच का फ़ायदा किया कितने के ऊपर, दस के ऊपर। परसेंटेज निकालने के लिए सौ से गुणा कर देंगे, तो दोस्तों जीरो से जीरो कट जाएगी, यह आ जाएगा पचास परसेंट। तो दोस्तों फिफ्टी परसेंट इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे, फिफ्टी परसेंट इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल दोस्तों ये करके जरूर जाना, इंपॉर्टेंट सवाल है। एक टेबल का कीमत दिया गया सात सौ पचास रुपये, चार परसेंट के नुकसान पर इसको बेचा गया था। टेबल का विक्रय मूल्य बताओ, टेबल का सेलिंग प्राइस बताओ। ठीक है गाइस, अब देखो कोई भी चीज़ अपने आप में सौ परसेंट होती है दोस्तों। सौ परसेंट की वैल्यू दी गई है सात सौ पचास, ये आपको पता होनी चाहिए। यहाँ से क्या करेंगे, जीरो से जीरो कट जाएगी, तो क्या बचेगा, एक परसेंट की वैल्यू निकालेंगे पिछहत्तर बटे दस, एक जीरो तो कट गई आपकी। अब देखो चार परसेंट का नुकसान दिया गया है, तो दोस्तों चार परसेंट की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, दोनों तरफ चार से गुणा कर देंगे। जब आप इसको सोल्व करोगे, पाँच दूनी दस, पाँच पंद्रह बार जाएगा और दो से काटोगे ये दो बार, तो दोस्तों कुल मिला के चार परसेंट की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह गुणा दो। जब आप सोल्व करोगे ये आएगा तीस रुपये। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा नुकसान हुआ वो तीस रुपये का हुआ। अब दोस्तों सात सौ पचास में से जब आप ये तीस रुपये घटा दोगे तो आएगा आपका सात सौ बीस। कितना आएगा, सात सौ पचास में से तीस रुपये घटा देंगे, यह आएगा आपका सात सौ बीस रुपये। तो दोस्तों जो टेबल का सेलिंग प्राइस होगा, विक्रय मूल्य होगा, वो हो जाएगा सात सौ बीस रुपये। ठीक है गाइस, तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। हमने क्या किया, पहले नुकसान निकाल लिया, जो इनका इसमें हानि हुई वो निकाल ली और उसको क्रय मूल्य में से घटा दिया, तो आपका विक्रय मूल्य आ जाएगा। ठीक है गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर ऐसे पढ़ाई करना चाहते हो ट्रिक से, तो दोस्तों जल्दी सब्सक्राइब कर लेंगे तुरंत, बाद में आप लोग भूल जाओगे, और वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे गाइस। देख लेते हैं अगला सवाल। तो दोस्तों एक सवाल ये भी आपका बेहद आसान पूछा गया, एक धनराशि चार लोगों में बांटी जाती है, इस अनुपात में बांटी जाती है, किस अनुपात में, इस अनुपात में। और दोस्तों बी को सी से दो सौ सत्तर रुपये ज़्यादा मिलते हैं, तो डी का हिस्सा कितना होगा, ये आपको बताना है। देखो ये आपका बी है, ये आपका सी है, तो दोस्तों बी को सी से कितने रुपये ज़्यादा दिया जाए, दो सौ सत्तर, यानी इनमें आपका अंतर कितना है, दो सौ सत्तर रुपये का। और यहाँ पर आपका बी और सी में कितना अंतर है, ये आपका बी है, ये आपका सी है, तो यहाँ पर आपका तीन का अंतर है। तीन की वैल्यू कितने के बराबर होगी, दो सौ सत्तर के बराबर। एक की वैल्यू निकालेंगे तो ये आएगी आपकी, तीन से काटेंगे नौ बार, यह आएगा नब्बे, एक की वैल्यू आ जाएगी नब्बे। ठीक है गाइस, अब देखो हमें निकालना है डी का हिस्सा, डी को कितना मिलेगा, तो गाइस डी की वैल्यू कितनी है, पाँच, इस पाँच की वैल्यू हमें निकालनी है। तो क्या करेंगे, एक की वैल्यू नब्बे है तो पाँच की वैल्यू निकल के क्या आएगी, चार सौ पचास रुपये। ठीक है गाइस, तो डी को कितने पैसे मिलेंगे, चार सौ पचास रुपये। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल कर सकते थे। I hope दोस्तों आपको क्लियर होगा होगा, आपको लॉजिक पता चल गया होगा, आपको आइडिया लग गया होगा कि कैसे सवाल आपके पहले शिफ्ट में आए। आगे बढ़ लेते हैं। तो दोस्तों जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर सवाल बताए, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने पहले शिफ्ट का आपको बता दिया है। अगर आप दो हज़ार इक्कीस में मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, तो दोस्तों आपको नीचे लाल कलर का बटन दबाकर नीचे की साइड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को ऑन कर लेना है, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर, और पेपर आपका बहुत बढ़िया होगा। धन्यवाद।